पारा विशे है उदासींता उदासींता हृदे का ऐसा भाव है जहां हमें किसी बात में रुची नहीं रहती हम कोई कारे करने के लिए उच्साहित नहीं होते उदासींता जब एक सीमा से बढ़ जाती है तो मन का रोग बन जाती है मनुष्य जीवन से अधिक मृत्यू को पसंद करने लगता है हम सब जीवन में कभी ना कभी उदासींता का अनुभव अवश्चे करते हैं मन निराशा से भर जाता है और हम कारे का त्याग कर बैठते हैं अधिकतर हमारी उदासींता कुछ समय के लिए ही होती है इसलिए उससे हुने वाली हानी को हम पहचान नहीं पाते किन्तु उदासींता धीरे धीरे आदत का रूप धारण कर लेती है और हम बार बार उदासींता के कारण हाथ में लिए कारे अधूरे छोड़ देते हैं क्या हमारे सब के साथ ऐसा नहीं होता तो वास्तव में उदासींता क्या है इसका जन्म कहां से होता है इससे छूटने का उपाय क्या है उदासींता वास्तव में मन की ऐसी स्थिती का नाम है जब हमें अपनी तकलीफों अपनी कठिनाईयों का कारण बाहर दिखाई देता है हम कहते हैं कि समाज बुरा है, नौकर या स्वामी गलत है, पती या पत्नी का बरताव अनुचित है, जीवन की परिस्थितियां प्रतिकूल है, वक्त हमारा साथ नहीं दे रहा वगेरा वगेरा और जब दुख का कारण बहार होता है, तो उसको बदलने का हमारे पास कोई मार्ग नहीं होता क्या ये सत्य नहीं? हम समय को किस प्रकार बदल सकते हैं, पर इस्थितियों में कैसे परिवर्तन ला सकते हैं हम? अर्थात, हम स्वैम को निसाहय मानने लगते हैं और वहीं से उदासींता का जन्म होता है क्या ये सत्य नहीं? प्रश्न ये है कि क्या हमारी सारी विपदाओं का कारण बाहर है या स्वैम हमारे भीतर है? क्या हमारी सारी विपत्तियां हमारे बुरे हालात क्या दूसरों के कारण है क्या हमारा परिवार हमारा शत्रू है क्या समाज दुश्मन है या हमारी परिस्थितियां हम स्वैम निर्मित करते हैं विचार कीजिए पत्जड में पत्ते गिरा देने वाली ठंड क्या व्रिक्ष के साथ दुश्मनी कर रही है नहीं रितु चक्र तो अपना कारे करता है उसे पेड़ के साथ ना दुश्मनी है ना दोस्ती रितु चक्र के अनुकूल हो जाना व्रिक्ष का करतव्य है ठीक वैसे ही समाज कभी किसी व्यक्ति का ना मित्र होता है ना शत्रू समाज को जिससे लाव मिलता है समाज उसका मित्र बन जाता है अर्थात समाज